नमस्कार दोस्तों, ओम नमः शिवाय, जय भोलेनाथ। मैं विवेक चौहान, Kedarnath Rudraksha की ओर से। आज बुधवार का दिन है, गणेश जी का दिन होता है। तो आपको मैं Ganesh Rudraksha में आपको मैं माला दिखाता हूँ, आइए देखिए। तो ये देखिए, ये Ganesh Rudraksha की मालाएं पड़ी हमारे पास। ये तीन मालाएं हैं। तो इसमें सारे के सारे गणेश रुद्राक्ष ही हैं। ये देखिए, 108 बीट की दान माला होती है। ये देखिए, इंडोनेशिया के रुद्राक्ष हैं, ये सारे गणेश हैं। देखो इसमें, ये देखिए अलग अलग साइज में इसमें आठ नौ एम एम, दस एम एम, बारह एम एम, ये देखिए। तो सब इसमें Ganesh Rudraksha लगे हुए हैं। ये देखिए, माला भी बहुत खूबसूरत है, ये देखिए। तो तीन मालाएं बची हुई हैं हमारे पास ये, और तीनों के अलग अलग साइज़ हैं। बारह एम एम का साइज़ है, दस एम एम का साइज़ है और आठ एम एम का साइज़ है। ये देखिए, सबकी अलग अलग कॉस्टिंग है और 108 दाने हैं सबके सब गणेश में। नेपाली रुद्राक्ष, Ganesh Rudraksha की माला डालोगे आप तो वो बड़े बड़े बीट होते हैं, अठारह अठारह बीस बीस एम एम के। तो 108 बीट की माला डालना थोड़ा मुश्किल होता है, तो उसके मुकाबले थोड़ा आसान होता है ये। तो वो महंगी ही पड़ जाती है। तो कंफर्ट जोन की बात है, सबकी अपनी अपनी इच्छा की बात है कि जिसको किसमें खुशी मिलती है। देखिए, तो ये Ganesh Rudraksha में कोई आठ मुखी है, कोई सात मुखी है, कोई दस मुखी है, तो ऐसे हैं, पर है सारे गणेश। इसको आप ध्यान से देखोगे तो आपको सब अलग अलग दिखेंगे। पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह ऐसे गणेश मिलेंगे आपको इसमें। तो बुधवार का दिन होता है तो गणेश जी के लिए होता है ये। तो Ganesh Rudraksha के जो फ़ायदे मैं आपको वो बता देता हूँ। एक तो बच्चों को आप डाल सकते हैं इसका, बुद्धि के लिए, बुद्धि के लिए कारक होता है, शुभ लाभ के लिए माना जाता है इसको। महालक्ष्मी के साथ गणेश जी की मूर्ति आपने देखी होगी, हर जो घर में मूर्तियाँ रखी होती है लक्ष्मी जी की, तो उसके साथ गणेश जी का भी मूर्ति रखी होती है। तो गणेश जी जहाँ पे होते हैं तो विघ्न हर्ता कहलाते हैं। हर तरह का जो भी काम आपकी रुकावट हो रखी है, किसी भी काम में कोई दिक्कत आ रही हो, बिजनेस में, व्यापार में, अगर अच्छे भी चल रहा है कोई व्यापार आपका अच्छा भी चल रहा है तो अच्छे में भी डाल सकते हैं। ये बात नहीं है कि आपको जब कोई कोई कठिनाई है तभी आपने इन चीज़ों को डालना है। अरे भगवान के साथ जब सुख, जब आप सुखी हो तब भी भगवान के साथ जुड़ के रहें, जब दुख हो तब तो इंसान भगवान को याद करते ही करता है। पर सुखी दिनों, जब आप सुखी हैं, सुखी दिन व्यतीत कर रहे हैं, तो भगवान को याद करने में कोई कुछ हर्ज नहीं है। उनके साथ, भगवान के साथ जुड़ के चलना चाहिए हमेशा इंसान को, ऐसा मानना है। तो भगवान की कृपा आपके साथ सुख में भी दुख में भी दोनों में कृपा बनी रहती है। और गणेश जी हैं, गणेश जी भोले होते हैं। जो भी गणेश जी को सच्चे दिल से याद करता है तो गणेश जी उसकी मनोकामना ज़रूर पूर्ण करते हैं। तो ये आपको मैंने दिखा दी Ganesh Rudraksha की इंडोनेशिया में माला 108 बीड्स की। जिस किसी का इंटरेस्ट हो तो ज़रूर हमसे संपर्क करें। तीन पीस ही बचे हुए हैं हमारे पास। ओम गणेशाय नमः।